हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Jamia Millia Islamia के जो है एडमिशन फॉर्म्स 2025 के बारे में बात करने वाले हैं। Jamia Millia Islamia के एडमिशन फॉर्म्स 2025 के कब आएंगे, फॉर्म कैसे भरना होगा, Eligibility Criteria क्या है, कौन-कौन से बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, ये सब हम इस वीडियो में जो है डिस्कस करने वाले हैं। किन कोर्सेज में एडमिशन सीयूईटी के थ्रू होगा, किन कोर्सेज में एडमिशन जो है नॉन सीयूईटी के थ्रू होगा, यूजी कोर्सेज, पीजी कोर्सेज, सारी चीज़ें हम इसमें जो है डिस्कस करने वाले हैं एक एक करके। आप अगर इस वीडियो को ध्यान से देख लेंगे तो आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, चाहे Eligibility Criteria को लेके हो, चाहे एडमिशन प्रोसेस को लेकर हो। तो ये जो है प्रोस्पेक्टस है, इस प्रोस्पेक्टस में जो है सारी चीज़ें दी होती है। ये प्रोस्पेक्टस 24-25 का है, सेम ही चीज़ें रहती है, ज़्यादा आपको कुछ चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं। अगर आप इस चीज़ को ध्यान से समझ लेंगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले Jamia Millia Islamia के जो एडमिशन फॉर्म्स हैं वो मिड फेब के बाद जो है रिलीज़ हो जाते हैं, यानी 15 फेब के बाद कभी भी फॉर्म्स रिलीज़ हो सकते हैं। पहला तो ये आपको ध्यान रखना है, सबसे पहले ज़रूरी चीज़ कि फॉर्म्स कब रिलीज़ हो सकते हैं, मिड फेब के बाद, यानी 15 फेब के बाद कभी भी आपके फॉर्म्स रिलीज़ हो जाएंगे। सेकंड जो चीज़ है, आपको फॉर्म फिल करने के लिए सफिशिएंट टाइम दिया जाता है, यानी 1 मंथ का आपके पास टाइम होता है कि आप अपना फॉर्म्स को फिल कर पाएँ। अब जब ये बात आ गई कि हाँ कि आपको एक महीने का टाइम मिलेगा, तो एडमिशन प्रोसेस क्या क्या Eligibility Criteria है, एंट्रेंस टेस्ट कैसे होगा, सब हम इसमें डिस्कस करते हैं। Jamia Millia Islamia के जो एंट्रेंस टेस्ट के होने के चांसेस है वो जो है मिड अप्रैल से Jamia Millia Islamia के एंट्रेंस टेस्ट शुरू हो जाते हैं। तो यानी आप अगर जामिया में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको एडमिशन्स की तैयारी जो है आज से ही शुरू कर देनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप बाद में तैयारी कर रहे हैं। एडमिशन्स के लिए तैयारी कैसे करनी है, कौन-कौन से कोर्स का Eligibility Criteria क्या है, सिलेबस क्या है, एंट्रेंस क्वेश्चंस पेपर्स क्या है, जो भी आपको डाउट्स हैं आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक पे वीडियो बन जाएगी। जिस भी कोर्स में आप एडमिशन लेना चाहते हैं हर कोर्स के Eligibility Criteria की वीडियो आपको जो है चैनल्स पे देखने को मिल जाएगी। अब बात आती है कि जो है आपके एंट्रेंस टेस्ट को लेकर मैंने आपको बता दिया, देखिए यहाँ पे जो है 2024 में भी जो एंट्रेंस टेस्ट है वो अप्रैल 25 से, और एडमिट कार्ड जो है आपका जिस दिन आपका एग्जाम है उससे 1 वीक पहले जो है एडमिट कार्ड आ जाता है। मान लीजिए आपका एग्जाम 30 अप्रैल को है तो आपका जो है एडमिट कार्ड जो है 20 अप्रैल के बाद कभी भी रिलीज़ कर दिया जाता है, तो आपको उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और एक ही बार आपको फॉर्म फिल करना है, सेम कोर्स के एक से ज़्यादा फॉर्म नहीं फिल करने हैं। इस सिचुएशन में भी जो है आपका फॉर्म कैंसिल हो सकता है। यानी अगर मान लीजिए आपने बीए पॉलिटिकल साइंस का फॉर्म भर दिया तो आपको दोबारा बीए पॉलिटिकल साइंस का नहीं भरना, आप किसी और कोर्स का भर सकते हो, आप मल्टीपल कोर्स का फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन एक कोर्स के मल्टीपल फॉर्म्स नहीं भरना आपको। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब कई बच्चों का डाउट आता है कि अभी तो रिज़ल्ट आया नहीं ट्वेल्थ का, तो फॉर्म कैसे भरा जाएगा।
फॉर्म आपको पहले ही भरना है, फॉर्म में आपको रिजल्ट अवेटेड वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर देना है। बहुत सारे डाउट्स आते हैं आपके, तो मैं आपको सारे डाउट्स आपको इसमें क्लियर करने वाला हूँ। अब देखिए प्रोस्पेक्टस में सारी ज़रूरी चीज़ें जितनी हैं वो आपको इसमें दी हुई है। मैं आपको सारी ज़रूरी चीज़ें एक एक करके बताने वाला हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए, चाहे आपको यूजी प्रोग्राम में एडमिशन लेना हो या फिर पीजी प्रोग्राम में एडमिशन लेना हो। एडमिशन Jamia Millia Islamia में रेगुलर कोर्सेज में एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू है। किसके थ्रू है? एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू। यानी अगर आप और Jamia Millia Islamia में जो है नए प्रोग्राम्स भी लॉन्च होते रहते हैं, तो ये कुछ कोर्सेज हैं जो कि 2024 से आए थे, ठीक है। चांसेस हैं और कोर्सेज भी आए, बीच में भी Jamia Millia Islamia जो है फॉर्म्स रिलीज़ कर देते हैं। जैसे कि अभी भी आप देखेंगे कि फॉर्म्स जो है कुछ कोर्सेज के, नए कोर्सेज के, जैसे योगा का सर्टिफिकेट कोर्स और भी कोर्सेज के फॉर्म जो है बीच बीच में रिलीज़ हो जाते हैं। तो अगर आप Jamia Millia Islamia में किसी भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं रेगुलर प्रोग्राम में, तो आपको अपडेट रहना है। जो कोर्सेज नए लॉन्च होते हैं उनमें ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपके एडमिशन्स हो जाएं, तो आपको उसको लेकर भी जो है अपडेट रहने की ज़रूरत है। अब degree and certificate, PhD, master, PG diploma, अब पीएचडी लेवल के जो फॉर्म है, पीएचडी प्रोग्राम के जो फॉर्म्स है वो अलग से नोटिफाई किए जाते हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है कि अगर आप पीएचडी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके फॉर्म्स अलग से रिलीज़ करे जाते हैं। अब fees को लेकर आप लोगों के डाउट होते हैं कि fees क्या है, तो यहाँ पे आप देखेंगे faculties of humanities and language, यहाँ पे आपको हर कोर्सेज की, जैसे मान लीजिए आपको एम ए अरेबिक में एडमिशन लेना है तो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड fees है। नंबर ऑफ सीट्स कितनी है? थर्टी सीट्स। कितने सेमेस्टर है? फोर सेमेस्टर। ऐसे ही बी ऑनर्स अरेबिक में कितने सेमेस्टर है? एट। सीट्स कितनी है? सिक्सटी। fees कितनी है? Seven thousand two hundred. ऐसे ही यहाँ पे आपको बी ऑनर्स इंग्लिश का देखना है, जिस भी कोर्स का देखना है आपको डिपार्टमेंट चेक करना है और सामने आपको जो है fees देखने को मिल जाएगी इस प्रोस्पेक्टस में, ठीक है। तो fees को लेकर आप लोगों के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। B honours sociology seven thousand four hundred twenty five और कितनी सीट्स हैं? फोर्टी टू सीट्स है। कितने सेमेस्टर हैं? एट सेमेस्टर। ऐसे ही एम ए का हर चीज़ का आपको इस प्रोस्पेक्टस में देखने को मिलेगा। यानी आप इस प्रोस्पेक्टस से सारी ज़रूरी डिटेल जो आप जानना चाहते हैं, जैसे एमएससी फिजिक्स की fees देखनी है आपको सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड है, सीट्स कितनी है? फोर्टी फाइव, ठीक है, और semester four. BSc honour physics में देख सकते हैं फिफ्टी सीट्स है, सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड fees है और एट सेमेस्टर है। तो इस तरीके से आपको इस प्रोस्पेक्टस में जो है fees देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो मैंने आपको यहाँ पे जो है fees का Criteria बता दिया, fees आपको कहाँ देखनी है, fees आपको इसी प्रोस्पेक्टस में देखनी है। तो प्रोस्पेक्टस में आपके सारे ज़रूरी सवालों के जो है आंसर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अब जनरल गाइडलाइंस, जैसे यहाँ पे कि अगर आप एंट्रेंस टेस्ट दे रहे हैं और आपके एंट्रेंस टेस्ट में सब्जेक्टिव पार्ट है तो आपके सब्जेक्टिव पार्ट में कम से कम थर्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे इंटरव्यू के लिए या फिर एडमिशन्स के लिए। यानी जिन कोर्सेज में जैसे बी ए ऑनर्स इंग्लिश है, इनमें सब्जेक्टिव पार्ट भी होता है, फोर्टी मार्क्स के एम सी क्यू, सिक्सटी मार्क्स का सब्जेक्टिव, तो यानी थर्टी परसेंट मार्क्स यानी सिक्सटी में से आपके एटीन मार्क्स आने चाहिए, अट्ठारह मार्क्स, तब आप एलिजिबल होंगे। और नेगेटिव मार्किंग होती है एंट्रेंस टेस्ट में, ये आपको ध्यान रखना है। स्कूल के एंट्रेंस टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। और अगर आपका पेपर एमसीक्यू टाइप वाला है तो आपके फिफ्टीन परसेंट मार्क्स होने चाहिए एडमिशन्स के लिए। तो ये एलिजिबिलिटी ज़रूरी Criteria है, तो ये आपको डाउट्स क्लियर हो गया होगा, ठीक है। एक एक करके आपको इसमें सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या चीज़ें आपको करना है। एप्लीकेशन फॉर्म्स की fees अगर हम बात करें, इन सारी फैकल्टीज़ की सेवन हंड्रेड है और बाकी फैकल्टीज़ की फाइव फिफ्टी। जनरली यही fees रहती है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होते हैं। Jamia Millia Islamia का फॉर्म जो है आपको ऑनलाइन ही फिल करना है, ऑनलाइन ही आपको सारी फॉर्मेलिटी कंप्लीट करनी है। जब एंट्रेंस टेस्ट हो जाएगा, एंट्रेंस टेस्ट के रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद सारे काम शुरू होते हैं ऑफलाइन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो मैंने बात कही आपको, a candidate is allowed to submit only one form for each program, ठीक है, with multiple submission of form for same program by candidate may cause rejection of his or her candidate. यानी सेम प्रोग्राम का आपको मल्टीपल फॉर्म नहीं भरने, वैसे आप मल्टीपल फॉर्म फिल कर सकते हैं, मल्टीपल कोर्स के भरने हैं। जैसे मान लीजिए आपने पढ़ा बी ए ऑनर्स सोशियोलॉजी, फिर आपने भरा बी बी ए, ऐसे आप भर सकते हैं। लेकिन मान लीजिए आपने भरा बी बी ए, फिर दोबारा बी बी ए का फॉर्म भर दिया, तो यहाँ पे आपको दिक्कत हो सकती है। अगर आप फॉर्म साइबर कैफ़े से फिल कर रहे हैं तो कोशिश करना है आपको अपनी ईमेल आईडी और अपना ही मोबाइल नंबर देना है। क्या होता है, कैफ़े वाले के पास जाते हैं बच्चे फॉर्म्स, कैफ़े वाले अपनी ईमेल आईडी अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं, तो ये गलती आपको नहीं करनी है, आपको अपनी ही डिटेल सारी की सारी जो है देनी है, ठीक है। ये चीज़ आपको दिख गई। सीट रिजर्वेशंस का Criteria, फिफ्टी परसेंट सीट जो है जनरल कैटेगरी के लिए, और उसके बाद थर्टी परसेंट सीट जो है मुस्लिम एप्लीकेंट्स के लिए, टेन परसेंट सीट्स मुस्लिम वोमेन और ten percent seats Muslim OBC and ST, ठीक है। उसके बाद फिर पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए जो है अगर हम बात करें, और उसके बाद इंटरनल जामिया स्टूडेंट्स, ये सारी चीज़ें, Kashmiri migrant, Jammu and Kashmir category, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें, और स्पोर्ट्स कैटेगरी से जो बच्चे फॉर्म फिर उनका फॉर्म्स बाद में आपको भरना होता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके लिए एंट्रेंस टेस्ट नहीं होता, ट्रायल होती है, ये आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से स्पोर्ट्स हैं, यहाँ पे आपको स्पोर्ट्स के नाम भी दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं, एनसीसी कैंडिडेट, एनएसएस, सारी चीज़ें आपको इसमें जो है एक एक करके देखने को मिलेगी।
अब उसके बाद सेंटर को लेकर डाउट आता है। यहाँ पे देखिए, ये सेंटर Jamia Millia Islamia के रहने वाले, लेकिन किन कोर्सेज में, जो टेबल टू में for program listed in table two ये रहे कोर्सेस। अगर इन कोर्सेज में एडमिशन्स आप लेना चाहते हैं तो आपको सेंटर की फैसिलिटी यानी सेंटर का भर फिल करने का ऑप्शंस देखने को मिलेगा। लेकिन इसके लिए भी एक कंडीशंस है। The candidates have to opt a city among the list given below in the online admission form for taking the admission test. The second choice of admission test city is Delhi by default, ठीक है। और in case number of applicant is either 49 or less, तो जो टेस्ट ऑफ that programme है will be conducted in Delhi. यानी इसका कहने का क्या मतलब है, मान लीजिए आपने एम ए इकोनॉमिक्स के फॉर्म में जो है अपना सेंटर जो है लखनऊ सेलेक्ट करा और लखनऊ सेंटर में जो कैंडिडेट्स हैं 49 या फिर उससे कम है तो वो सेंटर को कैंसिल करके दिल्ली कर दिया जाता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। ऐसा होता है, आपको अपडेट रहने की ज़रूरत है। बाकी जो भी अपडेट आएगा वो तो आपको साथ के साथ अपडेट दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद इंटरव्यू जिन कोर्सेज में इंटरव्यूज़ होना है, फिर आपका रिजल्ट आएगा और रिजल्ट के बाद आपके सिलेक्शन जो है स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। अब उसके बाद बात आती है कि Eligibility Criteria कैसे पता चलेगा। Eligibility Criteria भी आपको इसी में प्रोस्पेक्टस में देखने को मिलेगा। अब मैं आपको Eligibility Criteria दिखा देता हूँ। ये रहे आपके Eligibility Criteria. यहाँ पे हर कोर्स का Eligibility Criteria, एंट्रेंस टेस्ट अगर वो सीयूईटी के थ्रू है तो सीयूईटी का लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हर कोर्स का Eligibility Criteria यहाँ पे आपको दिया हुआ है। तो जिस कोर्स में आपको एडमिशन लेना है उस कोर्स का आपको Eligibility Criteria देख लेना है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए आपको एमएससी फिजिक्स में एडमिशन लेना है तो आपने बीएससी करा होना चाहिए, कम से कम आपके 50% मार्क्स होने चाहिए इन एग्रीगेट और एटलीस्ट 55% marks in the subject concern यानी फिजिक्स में, ठीक है। तो जो सब्जेक्ट्स की रिक्वायरमेंट है वो भी आपको फुलफिल करनी ही है, ये भी आपको ध्यान रखना है। पर्टिकुलर किसी कोर्स के बारे में आपको डिटेल में जानना है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस टॉपिक की वीडियो जो है डिटेल्स में आपको देखने को मिल जाएगी। वैसे जहां तक चांसेस है कि उस टॉपिक्स की वीडियो ऑलरेडी चैनल्स पे अपलोड होगी, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आप देखो, मैं आपको और कोर्सेज के बारे में समझा देता हूँ। एक कोर्सेज जैसे मान लीजिए आपको B B A, B com honours या B com honours self finance में, तो आपके जो है क्लास ट्वेल्थ में कितने मार्क्स होने चाहिए, 50% मार्क्स होने चाहिए aggregate of best paper. Entrance test की डेट्स यहाँ पे आपको दी हुई है। अब जैसे बी ऑनर्स इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना है तो इसके लिए एडमिशन किसके थ्रू है, सीयूईटी के थ्रू है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको जो है Eligibility Criteria चेक करना है। तो आपको Eligibility Criteria को लेकर डाउट क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे जो है सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन जो है दे रखा है, जैसे बीएड प्रोग्राम का अलग-अलग चीज़ का आपको यहाँ पे अपडेट जो है दे रखा है। तो आप यहाँ से जो है देख सकते हैं बीएड Nursery education, M Ed special education. तो ये आप आराम से यहाँ पे सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशंस भी देख सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं उन कोर्सेज में बारे में जिन कोर्सेज में एडमिशन जो है सी यू ई टी के थ्रू है। तो उन कोर्सेज में एडमिशन ये रहे, ये टोटल 15 कोर्स यूजी के हैं जिनमें एडमिशन सी यू ई टी के थ्रू है और 5 कोर्सेज CUET PG के थ्रू हैं। अब बात आती है क्या और कोर्सेज ऐड होंगे, चांसेस हैं और कोर्सेज ऐड हो जाएं, तो आपको उसके लिए पहले से ही प्रिपेयर रहना है। अगर और कोर्सेज ऐड होते हैं, जैसे ही नोटिफिकेशन रिलीज़ हो गए, ये चांसेस हैं कि कुछ कोर्सेज और ऐड किए जाएंगे, ठीक है। तो जैसे ही नोटिफिकेशन जो अपडेट आएगा आपको वीडियो बना के जो है अपडेट कर दिया जाएगा। और सी यू ई टी के क्वेश्चन पेपर आपको देखने हो, आप चैनल्स पे अपलोड हैं 2022 के भी, 23 के भी और 24 के भी। जो पेपर रह गए हैं वो भी जल्द से जल्द अपलोड कर दिए जाएंगे, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट होगा Jamia Millia Islamia से रिलेटेड आपको सारा अपडेट किया जाएगा। Thank you.